नमस्कार दोस्तों, मैं Amol Kasar आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों CSEET right exam 9 तारीख को है, एक दिन बाद। और नो डाउट कि सर एक नर्वसनेस आता है, एक टेंशन आता है, क्योंकि एक ही दिन में हमें चारों के चारों पेपर देने हैं और बहुत सारे सवाल आते हैं कि सर आमच्याकडनं होणार की नहीं। मॉक टेस्ट कुछ बच्चों के हुए, उसमें बहुत बच्चों के यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी का इशू था, कुछ बच्चों को टेक्निकल एरर आए, तो उससे ना टेंशन में और ज़्यादा बढ़ावा हो जाता है। सर एग्जाम पढ़ाई का तो टेंशन अपनी जगह पे, बट उस दिन लाइट जाएगी क्या नहीं, मतलब सब चीज़ें सही से होगी कि नहीं, ये बहुत सारे पैनिक सिचुएशन के अंदर CSEET के स्टूडेंट फंसे हुए हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बहुत सारी चीज़ें पढ़ाऊंगा तो नहीं, लेकिन जो भी बताऊंगा आपको पास होने के लिए, आपको लड़ने के लिए एक मोटिवेशन तो जरूर मिल जाएगा। सर आणि मॅडम चार विषय आहेत आपल्याला, राइट। आपका बिजनेस कम्युनिकेशन पकड़ लीजिए, इकोनॉमिक्स पकड़ लीजिए, राइट, करंट अफेयर हो गया, एलआर हो गया। अब इन सारे सब्जेक्ट में आप लोग कितना पढ़ सकते हो, कितने एमसीक्यू सॉल्व कर सकते हो, इसका कोई लिमिट नहीं है। अल्टीमेटली कितना भी आपने पढ़ा, अगर इकोनॉमिक्स की बात करूं सर तो पहले दो ही चैप्टर उसमें कंसेप्चुअल है, पहला चैप्टर और दूसरा नेशनल इनकम। उसके बाद आप आगे जाओ तो जस्ट रीडिंग वाले चैप्टर हो जाते हैं, जैसे बिजनेस एनवायरनमेंट भी देखो जिसमें startup India, stand up India, make in India, ऐसे कुछ एक चैप्टर है, उसमें तो आप वन टाइम रीड करो, चार पांच प्रोजेक्ट खत्म हो जाएगा और रट्टा मारना नहीं है। तो आधे एक घंटे में आप एक एक चैप्टर इकोनॉमिक्स का कर सकते हो और बहुत ही सिंपल तरीके से सब्जेक्ट को खत्म कर सकते हो। बट मुद्दा यह है सर, आता तुम्हाला स्वतःवर विश्वास ठेवण्याची गरज आहे मित्रांनो, because CSEET के कुछ बेनिफिट वाले पॉइंट है जो देख के हम इस कोर्स में आए थे। अब उस पॉइंट को याद करना शुरू करो। सर नेगेटिव मार्किंग पहली गोष्ट नाही आहे, ऑल 200 में से 200 एमसीक्यूज हम अटेम्प्ट करेंगे। और तीसरी बात, अपने लक पे भरोसा रखो सर, जितना आपने पढ़ा है, जैसे आपने पढ़ा या जो आप उस पॉइंट पे सोच समझ के तुक्का मारोगे वो भी सही आएगा। अब कुछ बातें भगवान भरोसे, अगले डेढ़ दो दिन में आप अपना बेस्ट दे दो। आप लोग चार चार घंटे अगर भी देते हो पर सब्जेक्ट तो ईच डे 16 आवर्स का स्टडी होता है। और मैं तो कहता हूं कुछ सब्जेक्ट 4 घंटे में ही पूरे रिवाइज होके खत्म हो जाते हैं आपको। या कोई सब्जेक्ट आप फर्स्ट टाइम भी पढ़ना चालू कर रहे हो तो कुछ चैप्टर्स आप इतना थरोली कीजिए, बाकी के टेक्स्ट बुक के नीचे के एमसीक्यूज देखिए, जो मॉड्यूल आपको इंस्टीट्यूट ने दिया हुआ है एमसीक्यूज का, उसमें से कुछ एमसीक्यूज कीजिए और अपना बेस्ट देने की तैयारी करो कि अब बाकी रीजंस को छोड़ दो, मैंने नहीं पढ़ा, मेरा क्लास में नहीं हुआ, मेरे को मेरे दोस्त ने नहीं बताया, व्हाटएवर। और बेटा साल में 4 बार एग्जाम आता है और मैं तुमको एक अप्रिशिएट करूंगा, जो सीए फाउंडेशन कर रहे हैं उन बच्चों को नवंबर में अटेम्प्ट है, साल में 2 ही बार उन्हें ऑप्शन मिलता है। CSEET वालों को 4 बार ऑप्शन मिलता है। सर 1000 कॉस्ट है आपका एक अटेम्प्ट का, बट बिलीव मी यहां पे AKCA में जो स्टूडेंट है, जो बाकी के बच्चे CSEET करने वाले होंगे, मैं आपको एक अश्योरेंस देता हूं कि सर जब तक आप पास नहीं होते तब तक हम आपको गाइडेंस करेंगे।
राइट। अब अपने आप पे ट्रस्ट रखिए, फुल कॉन्फिडेंस के साथ बैठिए। सर जो आ रहा है आ रहा है, जो नहीं आ रहा है जय माता दी, ऑप्शन नहीं है। बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड बात कर रहा हूं, लेकिन कॉन्फिडेंस के साथ और लॉजिक के साथ टिक करना। तुम लोगों का रिजल्ट बहुत ही अच्छा आएगा अगर आपने अपने प्रेशर को कंट्रोल में कर लिया और बहुत ही सोच समझ के बैठे। जब ऐसे इमेजिन करो कि आपने सब पढ़ लिया है और अगर paper out of the box आएगा तो तुम्हारी नहीं सब बच्चों की लगेगी। वहां पे पेशेंस you know की कंसंट्रेशन और सही समझ के तुक्का मारना या फिर आंसर लिखना। तुक्का मतलब कि सर पता है 50-50 प्रोबेबिलिटी लग रही है दो आंसर में, तो सही आंसर को टिक करना आपका पासिंग का नो परसेंटेज या स्कोप बढ़ा देगी। ऐसे बच्चे हैं मेरे रेफरेंस में कि जो दो दिन, पांच दिन, छह दिन की पढ़ाई पे पास हुए हैं। क्यों? क्योंकि वो कॉन्फिडेंस थे सर, उनको पता है हमने ऐसे भी नहीं पढ़ा है, तो जो आएगा लिख देंगे। और जो ज्यादा पढ़ते हैं उनको ज्यादा टेंशन रहता है कि सर ये बाकी है वो बाकी है। तो बेटा वो प्रेशर की वजह से फेल मत होना, ये फैक्ट है। जितना ज्यादा पढ़ा उसको, उसको लगता रही, उसकी उन्हें पता है ना कहां पे क्या रह गया। नहीं पढ़ने वाला तो ऐसे भी सर ऐसे ही मतलब बोलते हैं ना कि वो बेशर्म होते हैं हम लोग कि भाई चलो जाते बैठ जाते, जो हो गया ऐसे भी पढ़ा नहीं है वैसे भी कुछ नहीं होगा, और लकीली वो पास हो जाते हैं। तो ज्यादा प्रेशर मत लो, सिंसियरली अटेम्प्ट करो जितना आपको आ रहा है। और दोस्तों एडवांटेज लो ऑनलाइन और नेगेटिव मार्क्स न होने का। मैं इतना ही कहूंगा। अब आप होशियार हो, दो दिन है, अच्छे से पढ़ो, ऑल द बेस्ट, और हम आपके साथ हैं। Bye bye, take care.